हेलो दोस्तों, मैं हूं फार्मासिस्ट मोहम्मद रिजवान, स्वागत करता हूं अपने YouTube channel G N medical channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको Avil 25 M G tablet के बारे में जानकारी देने वाला हूं। जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये Avil 25 M G tablet है। दोस्तों, आज हम इसके बारे में बात करेंगे कि ये किस किस डिजीज़ में इस्तेमाल की जाती है, किस किस डिजीज़ में फ़ायदेमंद होती है और इसको किस तरह के पेशेंट को इस्तेमाल कराना चाहिए या किस तरह के पेशेंट इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और किस तरह के पेशेंट को नहीं लेना चाहिए। और दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं बॉडी में इसको लेने के बाद। तो इस सब के बारे में बात करने से पहले दोस्तों, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और video ko share ज़रूर किया करें अपने दोस्तों में, ताकि दवाओं की जानकारी आपके सभी दोस्तों को भी हासिल हो सके और आपको भी हासिल हो सके। तो दोस्तों, कमेंट्स करके ज़रूर बताया करें कि वीडियो कैसी लगी। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले इस टैबलेट की, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस टैबलेट के फ़ायदे के बारे में बात करते हैं कि ये किस किस डिजीज़ में इस्तेमाल की जाती है, किस किस डिजीज़ में फ़ायदेमंद होती है। दोस्तों, ये एक एंटी एलर्जिक ड्रग है, antiallergicmedicine है, जो एलर्जी में सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। इसको एलर्जी में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, अब एलर्जी की बात करें तो एलर्जी हो क्यों जाती है, पहले इसकी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, एक हिस्टामिन केमिकल मैसेंजर होता है। तो हिस्टामिन जब ज़्यादा बनने लगता है बॉडी में दोस्तों, तो उसकी वजह से एलर्जिक रिएक्शन कॉज होने लगते हैं बॉडी में, एलर्जिक सिम्टम्स आने लगते हैं बॉडी में। तो उस समय इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है एलर्जी को रोकने के लिए या हिस्टामिन को रोकने के लिए। जो हिस्टामिन का सीक्रेशन हो रहा है उसको कम करने के लिए इस टैबलेट का, जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, Avil 25 M G tablet का इस्तेमाल करना चाहिए या बहुत ज़्यादा किया भी जाता है। तो दोस्तों, Avil 25 M G tablet एक एंटी एलर्जिक ड्रग है। अब एंटी एलर्जिक ड्रग है यानी एलर्जी को ठीक करेगी, तो किस किस तरह की एलर्जी को ये ठीक कर सकती है, आइए इसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको डस्ट की वजह से एलर्जी हो जाती है। डस्ट मतलब जो धूल के कण होते हैं उनकी वजह से एलर्जी हो जाती है। नाक में नाक में एलर्जी होती है, स्नीजिंग होने लगती है, बहुत ज़्यादा स्नीजिंग मतलब बहुत छींकें आने लगती हैं। और इसके अलावा ज़ुकाम हो जाता है या रनी नोज़, रनी नोज़ जो बहता हुआ ज़ुकाम होता है वो हो जाता है एलर्जी के कारण, डस्ट के द्वारा जो एलर्जी हो जाती है उसके कारण। इसके अलावा वैसे भी एलर्जी हो जाती है जो मतलब इचिंग होने लगती है बॉडी में, स्किन में इचिंग होने लगती है या दाने वगैरह निकल जाते हैं, जो छोटे-छोटे दाने निकल जाते हैं। तो इस सारी डिजीज़ों में इस Avil 25 M G tablet जैसा कि आप देख रहे हैं इसका इस्तेमाल किया जाता है।
इसके अलावा दोस्तों जो आँखों से पानी आने लगता है, जो डस्ट के कारण एलर्जी हुई होती है, ज़ुकाम हो जाता है, तो आँखों से पानी भी आने लगता है, तो पानी आता है उसमें भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक एंटी हिस्टामिन ड्रग है, तो इसका सेडेटिव एक्शन भी होता है, लिटिल सेडेटिव, यानी जे इसको लेने के बाद हल्की नींद भी आती है, इसको लेने के बाद, इसको खाने के बाद नींद भी आ सकती है। तो ये इसके दोस्तों फ़ायदों के बारे में बात थी, ये इसके फ़ायदे थे, इन सारी डिजीज़ों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस, इस मेडिसिन को कौन-कौन पेशेंट ना ले, यानी किस तरह के पेशेंट इसको इस्तेमाल ना करें। दोस्तों जैसे किसी को बहुत ज़्यादा हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है, यानी बीपी बढ़ा हुआ रहता है या हार्ट की प्रॉब्लम है, तो वो इसका ऐसे इस्तेमाल ना करे, पहले हमसे मशवरा ले या अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ले, तब इस मेडिसिन का इस्तेमाल करें, क्योंकि इसके कई सारे साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। और हार्ट की अगर किसी को प्रॉब्लम होती है तो वो ऐसे कोई भी allopathicmedicine इस्तेमाल ना करे, क्योंकि प्रॉब्लम हो सकती है। और भी allopathicmedicine के कई सारे साइड इफ़ेक्ट होती हैं। इसके अलावा दोस्तों किसी को आँखों की कोई प्रॉब्लम रहती है, यानी आँखों में कोई प्रॉब्लम रहती है, तो वो भी इस मेडिसिन का इस्तेमाल ऐसे ना करे, क्योंकि इसको लेने के बाद ब्लड विज़न भी हो सकता है, यानी धुंधला धुंधला सा दिखाई देता है। तो आँखों में अगर आपके पहले से प्रॉब्लम होगी और इसको इस्तेमाल करेंगे तो ये अपना साइड इफ़ेक्ट दिखाएगी, तो प्रॉब्लम और भी ज़्यादा हो सकती है आँखों में। इसलिए इसका इस्तेमाल ऐसे बिल्कुल भी ना करें, पहले हमसे मशवरा लें और या फिर अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें, तब इस टैबलेट का इस्तेमाल करें। तो दोस्तों ये तो इसके फ़ायदे के बारे में बात हो गई और इसको किस तरह का पेशेंट इस्तेमाल करे और किस तरह का ना करें, इसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी। तो दोस्तों आइए अब इस टैबलेट की डोज़ के बारे में बात कर लेते हैं कि इसकी डोज़ क्या है, डोज़ कितनी लेना चाहिए, यानी खुराक कितनी लेना चाहिए। तो दोस्तों जैसा कि आपको मैंने पहले ही बताया था कि Avil25 M G tablet है, ये 25 एम जी टैबलेट है, ज़्यादा हाई डोज़ नहीं है दोस्तों इसकी, ज़्यादा हाई पावर की नहीं है ये। तो इसकी एक एक टैबलेट अगर आपको इस तरह की कोई भी एलर्जिक रिएक्शन हुआ हो, जो मैंने आपको बताया अभी स्टार्टिंग में, तो आप इसकी एक एक टैबलेट सुबह शाम खाने के बाद ले सकते हैं। या एलर्जिक रिएक्शन अगर बहुत ज़्यादा हो रहा है तब आप इसकी एक एक टैबलेट सुबह दोपहर शाम खाने के बाद ले सकते हैं। या फिर इस्तेमाल करने से पहले हमसे मशवरा लें या अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें, तब इसका इस्तेमाल करें। तो दोस्तों ये तो इसके फ़ायदे के बारे में बात हो गई, इसके डोज़ के बारे में बात हो गई। आइए अब इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं कि इस मेडिसिन को लेने के बाद, ये जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं Avil25 M G tablet है, इसको लेने के बाद बॉडी में क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे सकते हैं, यानी बॉडी में क्या-क्या नुकसान दे सकती है दोस्तों ये टैबलेट। तो इसको लेने के बाद दोस्तों हेडेक हो सकता है हल्का, हेडेक मतलब सर में दर्द सा होगा, बहुत हल्का सा दर्द हो सकता है। इसके अलावा नोज़िया हो सकता है, नोज़िया यानी एक फीलिंग सी आएगी कि उल्टी होने वाली है, वॉमिटिंग होने वाली है या वॉमिटिंग हो भी सकती है।
और इसके अलावा दोस्तों ब्लड विज़न भी हो सकता है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि अगर किसी को ब्लड विज़न है या आँखों की कोई प्रॉब्लम है तो इसको बिल्कुल भी ऐसे इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसको खाने के बाद ब्लड विज़न होता है। तो दोस्तों इसका एक ये साइड इफ़ेक्ट भी है कि ब्लड विज़न हो सकता है, तो इसलिए इसका ऐसे इस्तेमाल ना करें। कई सारे साइड इफ़ेक्ट हैं। इसके अलावा हार्ट बीट जो होती है, हार्ट रेट जो होती है वो इरेगुलर हो सकती है, यानी हार्ट रेट बढ़ भी सकती है और कम भी हो सकती है। तो इसलिए हार्ट के पेशेंट भी इसको बिल्कुल इस्तेमाल ना करें, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था। और इसके अलावा दोस्तों इसको लेने के बाद हेलुसिनेशन हो सकता है। दोस्तों हेलुसिनेशन क्या होता है, मतलब बंदा एक अपने ही आप में गुम रहने लगता है, अपने ही आप में गुम रहने लगता है, एक अपनी दुनिया उसकी अलग होती है, उसमें गुम रहने लगता है। और इसके अलावा दोस्तों कन्फ्यूज़न सी पैदा हो जाती है, माइंड में बहुत सारी कन्फ्यूज़न सी पैदा हो जाती हो जाती है। ये कई सारे साइड इफ़ेक्ट हैं। साइड इफ़ेक्ट का मतलब होता है कि हो सकता है, ऐसा मतलब देखा गया है और हो सकता है, हर ज़रूरी नहीं है कि हर किसी को हो। तो इसलिए इसका ऐसे इस्तेमाल ना करें, हमसे मशवरा लें पहले या फिर अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें, तब इसका इस्तेमाल करें। तो दोस्तों ये एविल टैबलेट के बारे में, Avil25TabletsUseDoseSideeffectsहिन्दीमेंGNMedicalChannel के बारे में जानकारी थी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें अपने दोस्तों में और चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।